वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आपको मेरा ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप लोग लाइक करते हैं तो थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए थोड़ा सा और अच्छा लगता है। और कमेंट भी कीजिएगा जिससे कि मुझे लगेगा कि आपको क्या चीज़ अच्छी लगी है और आप अगले जो वीडियो में क्या देखना चाहते हैं। तो बस यही है आज की request. Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूँ Pragati. तो आज मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो लेके आई हूँ। आपके लिए नहीं, मेरे लिए बहुत स्पेशल है ये वीडियो, क्योंकि आज मैं अपने शादी का जो लहंगा है उसको रीयूज़ करने वाली हूँ। वैसे तो ये लहंगा काफ़ी आउटडेटेड हो चुका है, अब इस टाइप के लहंगे नहीं चलते हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना इसके साथ कुछ नया ट्राई किया जाए, कुछ ऐसे लुक्स क्रिएट किए जाएँ कि थोड़ा सा हम इस लहंगे को अपने फेस्टिवल पे, जैसे कि करवा चौथ पे, और अभी स्पेशली वट सावित्री आ रही है, तो मैंने आप में से भी किसी के पास इस टाइप का शादी का लहंगा है और आपने बिल्कुल इसे बॉक्स में पैक करके रखा हुआ है, आप उसको यूज़ नहीं करते हैं, तो इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर आप अपने लहंगे के साथ कुछ कोई ना कोई ऐसा लुक जो मैं आपको बताऊंगी वो ज़रूर ट्राई करेंगे। इनमें से कुछ क्लोथिंग ऐसी है जो आपसे मैच हो जाएगी, जो आपके पास होगी, तो आप ये वाले लुक्स ट्राई कर सकते हैं। स्पेशली ये वीडियो मैंने वट सावित्री के लिए क्रिएट किया है, क्योंकि वह जो पूजा हो के टाइम पर हम अपने हमेशा शादी का लहंगा या फिर कोई रेड कलर की साड़ी या रेड या ग्रीन या फिर येलो कलर के कॉम्बिनेशन में कोई भी ड्रेस हम पूजा के टाइम पे पहनते हैं, इसीलिए ये वीडियो मैं आपके लिए लेके आई हूँ। तो चलिए विदाउट एनी डिले वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
How we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear.
ये मेरे कुछ पुराने वीडियोस की पिक्चर्स हैं जिसमें कि मैंने डिफरेंट डिफरेंट तरीके से साड़ियों को स्टाइल करके दिखाया है। अगर अभी तक आपने मेरे ये वीडियो नहीं देखे हैं और आप मेरे ये वीडियो देखना चाहते हैं तो इनके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जाके वहां से चेक कर सकते हैं। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी आईडी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वीडियो के बीच में भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगी। तो लुक नंबर वन को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर लहंगे का और लहंगे के दुपट्टे का यूज़ किया है और ब्लाउज़ की जगह पर मैंने कुर्ती को रिप्लेस कर दिया है। अभी जो आपके सामने पिक्चर शो हो रही है मेरे लहंगे का ओरिजिनल लुक है। और जो मेरा ये लहंगा था डबल दुपट्टे वाला लहंगा था, इसमें एक रेड कलर का dupatta था और जो मैंने सर पे लिया हुआ है वो है गोल्डन कलर का dupatta था। तो इसमें मैंने ये गोल्डन वाला लिया है जिसका भी रेड बॉर्डर है, क्योंकि मैंने रेड कुर्ती पहनी हुई है इसलिए मैंने जो उसका बेस वाला जो गोल्डन वाला dupatta है वो यूज़ किया है। बाद मैं यहाँ पर एक वेस्ट बेल्ट यूज़ करूँगी और उसके बाद हमारा लुक कंप्लीट हो जाएगा। तो अब आप देखिए इसका फाइनल लुक।
और उसके बाद मैंने नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए अगर आप थोड़ा सा लाइट लुक रखना चाहते हैं तो अपना उस हैवी वाले दुपट्टे को चेंज करके आपके पास नॉर्मल कोई भी गोल्डन dupatta हो या रेड कलर का dupatta हो तो आप ले सकते हैं। मैंने रेड कुर्ती के साथ गोल्डन dupatta यूज़ किया है तो हमारा एक सिंपल लुक रेडी हो चुका है। जैसे कि आपको बहुत हैवी लुक नहीं रखना है तो आप इस टाइप से डिफरेंट लुक भी क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस लुक को पंजाबी लुक देने की कोशिश की है थोड़ा सा। इस कुर्ती को मैं अलग अलग तरीके से और भी कई तरीके से यूज़ करती हूँ रेड कुर्ती को। और ये जो मेरी जैकेट है ये मैंने एक ब्लाउज़ पीस से बनवाई है, इससे भी मैं डिफरेंट डिफरेंट लुक क्रिएट करती रहती हूँ। तो यहाँ पर अगर अपने हाथों में आप रेड कलर का चूड़ा और एक चोटी बना लेंगे, पंजाबी चोटी, तो ये बिल्कुल पंजाबी लुक लगेगा आपका। इस लुक को इस वीडियो में मैं नहीं दिखाने वाली थी क्योंकि ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। बस मैंने आपको दिखाया है कि आपको किसी भी हैवी लहंगे के साथ हैवी कुर्ती को स्टाइल नहीं करना है क्योंकि वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि देखिए लहंगा भी काफ़ी हैवी था और कुर्ती भी वर्क वाली है। अगर इसी की जगह आप प्लेन कुर्ती पहनेंगे तो वो ज़्यादा बेटर लगेगी। तो जैसा कि इस नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पे देखिए प्लेन कुर्ती का यूज़ किया है ग्रीन कलर की, तो यही आपको करना है। एक भी ऐसी कोई मिस्टेक नहीं करनी है कि आपको वर्क वाली चीज़ के साथ हमेशा वर्क वाली चीज़ को पेयर नहीं करना है। थोड़ा सा अगर आपका एक चीज़ हैवी है तो एक चीज़ आपको लाइट रखनी है। तो यहाँ पर मैंने उसी लुक में थोड़े से चेंजेस कर दिए हैं। मेरी कुर्ती काफ़ी लाइट थी तो मैंने यहाँ पर अपना जो रेड वाला dupatta है उसको पेयर कर लिया है, तो ये भी काफ़ी स्मार्ट लुक दे रहा है। तो क्योंकि कुर्ती प्लेन है बिल्कुल, तो मैंने ज्वेलरी बिल्कुल भी नहीं पहनी क्योंकि ऊपर दुपट्टे से थोड़ा हैवी लुक आ गया और नीचे लहंगे से, तो मैंने बाकी लुक सिंपल रखा है। और तो ये लुक भी हमारा एक अच्छा क्रिएट हो चुका है। तो नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर एक गोल्डन कलर की कुर्ती का यूज़ किया है। ये मेरी एक लाइट गोल्डन कलर की कुर्ती है और ये काफ़ी अच्छी लग रही थी इस लहंगे के साथ, तो मैंने दुपट्टे को यहाँ पर सिंपल रखा है और मैंने यहाँ पर हैवी ज्वेलरी को इंक्लूड किया है। तो ये ओवरऑल लुक भी मुझे काफ़ी पसंद आया है। तो नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर बस थोड़े से चेंजेस किए हैं। अपने लाइट लुक वाले दुपट्टे को हटाकर मैंने यहाँ पर लहंगे के साथ का रेड dupatta यूज़ किया है क्योंकि कुर्ती बिल्कुल गोल्डन है तो मैंने ऊपर थोड़ा सा रेड टच दे दिया है और कुर्ती में थोड़ा थोड़ा ग्रीन कलर है तो मैंने यहाँ पर गोल्डन और ग्रीन कलर की ज्वेलरी ऐड की है और बस मैंने एक वेस्ट बेल्ट लगा ली है। तो ये लुक भी बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो ये लुक भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। इस लुक को आप ट्राई कर सकते हैं किसी भी इंगेजमेंट फंक्शन के लिए या किसी भी छोटे मोटे फंक्शन में आप इस लुक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने दुपट्टे को बिल्कुल सिंपल तरीके से स्टाइल किया है, आप किसी और डिफरेंट तरीके से भी दुपट्टे को स्टाइल कर सकते हैं अलग अलग तरीके से।
तो नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर अपना लहंगा और गोल्डन कलर का दुपट्टे का यूज़ किया है और अपने लहंगे के ब्लाउज़ को अपने एक रेड कलर के ब्लाउज़ से रिप्लेस कर दिया है। मैंने लहंगे वाला ब्लाउज़ नहीं यूज़ किया है और मैं यहाँ पर जो दुपट्टा स्टाइल आपको बता रही हूँ ड्रेपिंग करना, वो zig zag स्टाइल dupatta है। तो अभी आपके सामने जो स्क्रीन पर पिक्चर शो हो रही है, इसमें मैंने साड़ी में जो पल्लू बताया है zigzag style pallu draping भी बताया है। अगर आपने मेरा ये वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में भी दे दूँगी और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप चेक कर सकते हैं अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो। इस पल्लू को ड्रेप करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है, बस कॉर्नर से आपको अपने पल्लू को पकड़ना है और शोल्डर पर रखना है और उसके बाद ये zig zag स्टाइल ड्रेपिंग अपने आप बनती चली जाती है। तो फ्रंट की जितनी भी प्लीट है, सारी प्लीट्स को हम अच्छे से अरेंज कर लेंगे और अरेंज करने के बाद मैं यहाँ पर एक वेस्ट बेल्ट लगा लूँगी और वेस्ट बेल्ट लगाने के बाद आप चाहें तो यहाँ पर नीचे अगर आपको लगता है कि आपकी प्लीट्स बिल्कुल भी नहीं बैठ रही हैं, आप अगर बिगनर हैं, आपको नहीं आ रहा है, तो मेरी प्लीट्स तो एकदम आ जाती हैं, तो आप यहाँ पर पीछे मेरी तरह यहाँ पर एक सेफ्टी पिन लगा सकते हैं। तो ये वाला पार्ट कंप्लीट होने के बाद इसी पल्लू को मैं आपको दो तीन तरीके से स्टाइल करके बताऊँगी अलग अलग तरीके से। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा बचा वाला पार्ट है उसको बैक से एक राउंड घुमाते हुए फ्रंट में ले आएंगे और उसके बाद जो हमारा बॉर्डर वाला पार्ट है इसको फ्रंट में रखते हुए यहाँ पर अपने वेस्ट में सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो मैंने अभी सेफ्टी पिन से सिक्योर नहीं किया है क्योंकि मैं अभी आपको एक दूसरा स्टाइल भी बताऊँगी। तो ये हमारा एक लुक रेडी हो चुका है इस तरीके से। उसके बाद नेक्स्ट में हम क्या करेंगे, जो ये पल्लू है इसको हम एक साथ गैदर करेंगे। आप अगर साइड में वेस्ट में अगर उसको नहीं रखना चाहते तो इस तरीके से हाथ में रख सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा लुक आएगा। अब इसी दुपट्टे में मैं आपको थोड़ा सा चेंजेस करके बताती हूँ। हमारा जो ओवरऑल लुक है बिल्कुल चेंज हो जाएगा। बैक में जो हमने कॉर्नर वाला पार्ट छोड़ा था उसको हम फ्रंट में ले आएंगे और आप चाहें तो यहाँ पर सेफ्टी पिन से सिक्योर भी कर सकते हैं शोल्डर पर, जहाँ पर मैं अभी हाथ रख के बता रही हूँ। मेरा ये बॉर्डर वाला पार्ट काफ़ी हैवी है तो मैंने यहाँ पर कोई सेफ्टी पिन नहीं लगाया और अपने आप ही ये अच्छा लग रहा है। जैसा कि अभी आपके सामने साइड में पिक्चर शो हो रही है, इस लुक को मैंने इससे पहले वाले वीडियो में भी क्रिएट किया है और काफ़ी अच्छा लुक लग रहा था। अगर आपने मेरा ये वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो का लिंक मैं ऊपर आपको आई बटन में दे दूँगी, अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं। तो नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए बस मैंने यहाँ पे थोड़े से चेंजेस किए। मैंने अपने उस हैवी रेड दुपट्टे को हटाकर गोल्डन dupatta इंक्लूड किया है, लाइट वाला, और क्योंकि मेरा ब्लाउज़ रेड है इसलिए मैंने गोल्डन दुपट्टे को पेयर किया है यहाँ पर, और थोड़ा सा ज्वेलरी इंक्लूड की है क्योंकि dupatta यहाँ पर लाइट है। अगर आप चाहते हैं इस टाइप के लहंगे के साथ मैं आपको और भी लुक्स क्रिएट करके दिखाऊँ तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर ये रेड कलर की सिल्क की साड़ी का यूज़ किया है। लहंगे को मैंने एज it is रखा है और मैंने अपने रेड कलर के ब्लाउज़ की जगह पर यहाँ पर गोल्डन ब्लाउज़ को पेयर किया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पल्लू वाले पार्ट को रेडी कर लेंगे। यहाँ पर हम पल्लू की प्लीट्स को बना लेंगे और पल्लू की प्लीट्स मैं यहाँ पर थोड़ा जल्दी जल्दी बना रही हूँ। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि पल्लू की प्लीट्स और स्टार्टिंग की प्लीट्स को कैसे बनाते हैं तो स्क्रीन पर अभी आपके सामने जो पिक्चर शो हो रही है, इस वीडियो का लिंक मैं ऊपर आपको आई बटन में दे दूँगी, आप चेक कर सकते हैं वहाँ पर जाकर। तो पल्लू को रेडी करने के बाद हमारा जो साड़ी का बचा हुआ फैब्रिक है, बिल्कुल लास्ट में जाकर हम कॉर्नर वाले पार्ट को लेंगे, दोनों कॉर्नर को लेकर, और यहाँ पर एक साथ सारी प्लीट्स को गैदर कर लेंगे। यहाँ पर भी हम वापस वैसे ही प्लीट्स बनाएंगे जैसे कि हमने पल्लू की प्लीट्स बनाई थी। अच्छे से गैदर करने के बाद इनको अच्छे से हम फिनिशिंग दे देंगे और फिनिशिंग देने के बाद सारी प्लीट्स को अच्छे से अरेंज करने के बाद यहाँ पर हम प्रेस कर लेंगे और प्रेस करने के बाद एक राउंड घुमाते हुए बिल्कुल हम इसको प्लीट्स को सारी बेली बटन के पास ले आएंगे और बेली बटन के पास यहाँ पर सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे और उसके बाद हम बाकी जितना भी फैब्रिक बचा है साड़ी का उसकी यहाँ पर हम प्लीट्स बना लेंगे। प्लीट्स बनाने से पहले आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, यहाँ पर आपको इतना फैब्रिक छोड़ना है, थोड़ा सा थोड़ा फैब्रिक छोड़ने के बाद हम बचे हुए फैब्रिक की सारी की प्लीट्स बना लेंगे। और सारी प्लीट्स को अच्छे से गैदर करने के बाद हम बैक साइड में यहाँ पर इस तरीके से, जैसे कि मैं यहाँ पर पीछे टक करूँगी, आप अच्छे से टक करने के बाद इसको सेफ्टी पिन से यहाँ पर सिक्योर कर लेंगे। और टक करने से पहले आप एक चीज़ यहाँ पर चेक कर लेंगे कि अगर आपकी प्लीट्स थोड़ी सी एक्स्ट्रा हो रही हैं, अगर लग रहा है कि साइड का फैब्रिक थोड़ा ज़्यादा हो रहा है तो एक दो प्लीट्स आप दोबारा बना सकते हैं। और चेक करने के बाद ही अगर आप फ्रंट में पहले चेक कर लेंगे उसके बाद ही सेफ्टी पिन लगाइएगा, जिससे कि आपको बार बार सेफ्टी पिन नहीं खोलना पड़ेगा।
तो
बैक की प्लीट्स को अरेंज करने के बाद यहाँ पर हम फ्रंट में आ जाएंगे और फ्रंट में आने के बाद हम चेक करेंगे जो हमारा साइड वाला पोर्शन है उसका जो गैप है, जो कमर के दोनों साइड का पोर्शन है वो गैप है जो इक्वल होना चाहिए। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि गैप इक्वल नहीं है तो फ्रंट में जो आपकी जो प्लीट्स हैं उसको यहाँ पर बाहर निकाल कर आप इसको यहाँ पर दोबारा से अरेंज कर लेंगे। और जो आपका जो वी शेप है वो आना चाहिए स्टार्टिंग में। इससे पहले भी मैंने अपने चैनल पर इस टाइप की साड़ी ड्रिपिंग बताई है, जिसमें कि मैंने स्कर्ट के साथ अपनी साड़ी को पेयर किया था, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो का लिंक मैं ऊपर आपको आई बटन में दे दूँगी, आप चेक कर सकते हैं। तो हमारा इस साड़ी का फाइनल लुक रेडी हो चुका है, क्योंकि मैंने बस एक वेस्ट बेल्ट ऐड करी है।
स्पेशली आप लोगों से मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी इस वीडियो को लेकर, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत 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 ज़्यादा मेहनत लगी है और इस समय मैं बिल्कुल बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ, क्योंकि बहुत हैवी लहंगा था और मैंने इससे बहुत सारे लुक्स क्रिएट करके आपको दिखाए हैं। अगर वीडियो मेरा थोड़ा सा भी आपको अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको इनमें से कौन सा जो लुक है अच्छा लगा है और कौन सा आप इनमें से ट्राई करना चाहेंगे। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.